पंचायती राज के हो रहे परिसीमन के बाद अजमेर जिले की तस्वीर बदल जाएगी। अजमेर जिले में वर्तमान में नौ पंचायत समितियां हैं, परंतु परिसीमन के बाद अजमेर जिले में कुल ग्यारह पंचायत समितियां होगी। पहली बार अजमेर जिले की पंचायत समितियों को उपखंड क्षेत्रों में बांटते हुए नया परिसीमन किया गया है। नए परिसीमन के रूप में अजमेर ग्रामीण एवं सावर को नवीन पंचायत समिति के रूप में गठन किया जाना प्रस्तावित है। अजमेर जिले में श्रीनगर और पिसांगन पंचायत समितियों के टुकड़े किए गए हैं। पिसांगन पंचायत समिति में कुल बत्तीस ग्राम पंचायतें होगी। इसमें पुष्कर उपखंड की सात एवं पिसांगन उपखंड की पच्चीस ग्राम पंचायतों को मिलाते हुए कुल बत्तीस पंचायतों के रूप में नवीन पंचायत समिति का गठन किया जा रहा है। नवीन पंचायत समिति पिसांगन में गोविंदगढ़, जसवंतपुरा, भगवानपुरा, पिचोलिया, रामपुरा डाबला, पिसांगन, पगारा, भटसुरी, करनोस, नागेलाव, गोला, जेठाना, कालेसरा, बुधवाड़ा, दांतड़ा, डोडियाना, मकरेड़ा, केसरपुरा, बिड़कचाबास, मांगलियाबास, लामाना, लीडी, देवनगर, बांसेली, कडेल, खोरी, तिलोरा, कानस, गनेड़ा, नांद और केसरपुरा मेवाड़िया तथा अलीपुरा को रखा गया है। कुल मिलाकर बत्तीस ग्राम पंचायतों के रूप में नवीन पंचायत समिति पिसांगन होगी। वहीं श्रीनगर पंचायत समिति में नसीराबाद उपखंड की सभी ग्राम पंचायतों को रखा गया है तथा अजमेर ग्रामीण के लिए अजमेर ग्रामीण अजमेर उपखंड की सभी ग्राम पंचायतों को अजमेर ग्रामीण में रखा गया है। कुल मिलाकर ये पहली बार है जब कोई भी उपखंड किसी अन्य पंचायत समिति में नहीं होगा। दो उपखंडों तथा एक उपखंड को मिलाकर ही पंचायत समिति का गठन किया गया है। पिसांगन पंचायत समिति में पुष्कर और पिसांगन उपखंड की पंचायतों को सम्मिलित किया गया है। ऐसे में नवीन पंचायत समिति में बारह राजपूत वर्चस्व वाली ग्राम पंचायतें हैं, वहीं नौ रावतों वाली, छह गुजर वाली और आठ जाट समाज के वर्चस्व वाली ग्राम पंचायतें सम्मिलित हैं। ऐसे में कहा जा सकता है कि पिसांगन की नवीन पंचायत समितियों में राजपूतों का दबदबा अधिक अधिक रहेगा। वहीं श्रीनगर पंचायत समिति में गुर्जर समाज का वर्चस्व रहेगा।